नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। हम लोग बात करने वाले हैं आज Client and Server के बारे में। हम बात करने वाले हैं आपके और इंटरनेट के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? आपके और इंटरनेट के बारे में बात करने वाले हैं। ध्यान से समझिए हमारी बात को, इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए। मैं ratnakar upadhyay बात कर रहा हूं और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं दोस्तों। अब हम लोग बात करने वाले हैं Client and Server के बारे में। देखिए फॉर एग्जांपल की मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए। ये हमारा होता है कंप्यूटर और यहां क्या है हमारा, ध्यान से समझ लीजिए आप लोग, आज पूरी जिंदगी काम आने वाली चीज है। ये हमारा है कंप्यूटर और ये हमारा है, ये है Client और ये हमारा क्या है, Server है। क्या है? Server है। तो अब इसके बीच में डेटा क्या होता है, प्रोवाइड होता है। मीन्स यहां से जाता है ऑर्डर और फिर ये क्या करते हैं, अपना जो भी तिकड़म करना होता करता है भाई, सर्च करता है, खोजता है, ढूंढता है, आईपी एड्रेस सब कुछ देता है। फिर यहां से क्या करता है, ये प्रोवाइड कर देता है। प्रोवाइड कर देता है कि नहीं कर देता है? कर देता है ना। तो Client and Server की बात हम कर रहे हैं, ध्यान से हमारी बात आप लोग समझ लीजिए। अब देखिए सीधी सी बात समझिए कि Client क्या होता है। अगर हम Client की बात कर लें तो computer has a web browser. ध्यान से हमारी बात समझिएगा, computer has a web browser installed, it is called client. Means अगर हमारा कंप्यूटर है तो वो क्या होता है, एक Client होता है। Means you are a client. लेकिन अ होस्ट ऑफ कंप्यूटर, ध्यान से हमारी बात समझिए, एकदम टू द पॉइंट पकड़िए। A host of the computer that is capable, that is capable of providing information to another's, to others is called server. Means क्या होता है कि हम यहां से क्या करते हैं, ऑर्डर को देते हैं, जब वो सर्च करके उस चीज को प्रोवाइड करता है Client को, तो उसे हम लोग Server के नाम से दोस्तों जानते हैं। तो ये होता है हमारा Client and Server। एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से आप लोग इतना छोटी सी बात समझ ले रहे हैं। बाकी मैं आप लोगों के सुझाव का वेट करता हूं कि आप लोग कोई सुझाव हमें देंगे, कोई कमेंट करेंगे तो हम उस चीज पे क्या करेंगे, वीडियोस बनाएंगे दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। हम आपको छोटी-छोटी वीडियो इसी तरीके से लेते आते रहेंगे कंप्यूटर का, पूरे कंप्यूटर की वीडियोस आप लोगों को मिलेगी दोस्तों। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।